जैसे जैसे एग्ज़ाम्स नज़दीक आते जा रहे हैं, हमारे पास बच्चों के क्वेश्चंस की संख्या बढ़ती जा रही है और रोज़ कुछ न कुछ बच्चे हमसे पूछ रहे हैं और हमें भी बहुत अच्छा लगता है आपकी हेल्प करके। बहुत सारे बच्चे मैसेज कर रहे हैं कि सर हमारे सब्जेक्ट का क्वेश्चन पेपर टर्म टू में कैसा आएगा, किस तरीके से तैयारी करें, स्ट्रेटजी बता दीजिए। तो इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे कि कौन से सब्जेक्ट का पेपर हार्ड आने वाला है, किस सब्जेक्ट का पेपर इस बार कंपैरेटिवली इजी रहेगा। Class 10th का भी बताएंगे, Class 12th का भी बताएंगे। तो जितने भी बच्चे हैं Private Regular सबके लिए वीडियो काम का होगा। हम ये भी डिस्कस करेंगे कि जो क्वेश्चन पेपर हैं उसके कितने सेट CBSE बनवाती है और किस रीजनल ऑफिस में कहाँ पर इजी पेपर सेंड होता है, कहाँ पर हार्ड पेपर सेंड होता है, क्योंकि ये जानना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है बच्चों। साथ ही हम बात करेंगे कि अगर आपके पास में छः सब्जेक्ट हैं और छः में से अगर आप पाँच में पास हो जाएंगे तो आपको पास माना जाएगा या आपका Compartment आएगा या आपका आरटी आएगा, रिपीट इन थ्योरी, और किस तरीके से आप इसको फिर से पास कर पाएंगे। इसके बारे में बहुत सारे बच्चों को इन्फॉर्मेशन होती है लेकिन सही नहीं होती है। तो आज एकदम करेक्ट इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा कि CBSE का एग्ज़ाम बायला क्या कहता है। और लास्ट में या सबसे पहले हो सकता है हम इधर से ही वीडियो शुरू करें कि Compartment, Private और इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम के बच्चों का एग्ज़ाम कैसा होगा, किस तरीके से क्वेश्चन पेपर्स आएंगे, किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन होगा, कहाँ पेपर देने जाएंगे, ड्रेस वगैरह कौन सा होगा। तो वीडियो काफ़ी ही नॉलेजेबल होने वाला है बच्चों। एक बार फिर से मैं उमानाथ पांडे स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Govt Exams Adda में। आइए और शुरू करते हैं यहीं से कि किस सब्जेक्ट का पेपर कैसा आता है। अब बच्चों अभी तक कैसा आता था इसके बारे में हम डिस्कस करते थे, इस बार कैसा आएगा इस पर डिस्कस करें। इससे पहले जान लेते हैं कि कैसा आता रहा है। तो हर साल कुछ ऐसे सब्जेक्ट रहे हैं जो Class 10th में भी रुलाते रहे हैं और Class 12th में भी रुला, रुलाते रहे हैं। तो Class 10th की अगर हम बात करें तो जो स्टैंडर्ड मैथ का पेपर है ये हमेशा से टफ आता रहा है। हालांकि दो ही साल से स्टैंडर्ड मैथ्स चल रहा है, उसके पहले मैथ्स ही हुआ करता था। बेसिक और स्टैंडर्ड का कॉन्सेप्ट अभी काफ़ी नया है। तो स्टैंडर्ड मैथ्स का पेपर टफ था। इस बार पेपर इजी रहेगा क्योंकि जो टफ टफ चैप्टर्स थे वो सब पीछे छूट गए हैं, लेकिन जिन्होंने पढ़ाई नहीं की है भाई उनके लिए तो इजी चीज़ें भी टफ होती हैं। रही बात दूसरी, साइंस का पेपर इस बार काफ़ी टफ आने की उम्मीद है क्योंकि फिजिक्स के वो चैप्टर्स इसमें इंक्लूडेड हैं या केमिस्ट्री का वो चैप्टर इंक्लूडेड है जिसमें बच्चे गोल गोल घूम जाते हैं। तो Class 10th के साइंस का पेपर इस साल कंपैरेटिवली टफ रहने वाला है क्योंकि डिस्क्रिप्टिव भी हुआ है, बच्चों की लिखने की आदत भी छूटी है, इसमें आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है बच्चों। अब हम Class 12 की बात कर लेते हैं। तो Class 12 का फिजिक्स हर साल रुलाता रहा है, केमिस्ट्री हर साल टफ रही है और मैथ्स की तो पूछो मत। पिछले साल Compartment exam में मैथ्स इजी आया था, उसके पहले हमेशा चाहे बोर्ड एग्ज़ाम रहा हो चाहे Compartment रहा हो, मैथ्स हमेशा से टफ आता था। इस बार ये तीनों सब्जेक्ट कहीं ना कहीं इजी आने वाले हैं। बहुत इजी आएंगे ऐसा मैं नहीं कह रहा, लेकिन कंपैरेटिवली इजी आएंगे क्योंकि इनमें भी जो टफ चैप्टर्स थे या जो टफ कॉन्सेप्ट थे वो टर्म वन में बीत चुके हैं। अब टर्म टू में पेपर ये इजी आएंगे। इसके अलावा अकाउंटेंसी है, इकोनॉमिक्स है, बिजनेस स्टडीज़ है, ये सब भी कंपैरेटिवली इजी होंगे। हालांकि कुछ लोग कह रहे हैं या जो हमारी टीम का विश्लेषण रहा है वो ये रहा है कि अकाउंटेंसी का पेपर हो सकता है थोड़ा सा टफ आ जाए पहले की तुलना में। हेलो बच्चों, अनअकैडमी एक बहुत बड़ा ऑफर लाया है Class 10th और 12th के स्टूडेंट्स के लिए, ताकि आप अपने बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे से कंप्लीट कर सकें। ये एक अविश्वसनीय 33% डिस्काउंट प्लस अगर आप मेरा कोड GEA use करते हैं तो एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट, यानी कि कुल 43% डिस्काउंट तीन महीने के सब्सक्रिप्शन पर। हाँ बच्चों, बिल्कुल सही सुना आपने। साथ ही 12 मंथ्स या एबव के प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा एक मंथ्स का फ्री एक्सटेंशन। इसके साथ ही बच्चों, अनअकैडमी मेगा Combat फिर से लौट आया है। इसमें गेमिफाइड बैटल, जहां पर आपको लाइव थाउजेंड ऑफ लर्नर के साथ कंपीट कर सकते हो और साथ ही स्कॉलरशिप, मेडल्स और मेरिट सर्टिफिकेट भी जीत सकते हो। ये मेगा Combat थर्टीन्थ मार्च को कंडक्ट होने वाला है। इसमें इंडिया के टॉप एजुकेटर्स से फ्रेम क्वेश्चंस होंगे हिंदी और इंग्लिश में। Real time leader board generate होगा after every question. Personalised scores और रेटिंग से आप अपने परफॉर्मेंस इवेलुएट कर सकते हैं। डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा हर क्वेश्चन का और सबसे इंपॉर्टेंट टॉप परफॉर्मेंस को मिलेगा मेरिट सर्टिफिकेट, मेडल्स और आपको मिल सकता है एक करोड़ तक का पुरस्कार। तो इंतजार किस बात का बच्चों, वीडियो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए गए हैं। अभी यूज करें मेरा कोड GEA और किसी भी सब्सक्रिप्शन पर पाएं टेन परसेंट ऑफ एकदम फ्री। तो अनअकैडमी के साथ लेट्स क्रैक इट। अब देखना है बच्चों कैसा आता है। हम बात कर लें अपने सब्जेक्ट की, बायोलॉजी की, तो बायोलॉजी भी इस बार इजी रहने वाली है। अगर आप थोड़ा सा भी मन लगा करके अच्छे गाइडेंस में तैयारी करेंगे तो निश्चित रूप से आप अच्छी तरीके से पास हो जाएंगे। अब बात करते हैं कि क्वेश्चन पेपर के कितने सेट बनते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन पेपर के कई सारे सेट बनते हैं। पहले की तुलना, पहले ये उन्नीस सेट बना करते थे, इस पर हमने पहले भी वीडियोस बनाए हुए हैं और लगभग लगभग कई सारे जोन्स में कई सारे सेट भेजे जाते थे, अलग-अलग जोन के लिए अलग-अलग सेट बनाया जाता था। लेकिन अब बेसिकली दो तरीके के पेपर बनते हैं। एक दिल्ली वालों के लिए, जो दिल्ली के बच्चे हैं स्टेट गवर्नमेंट वाले, उनको सीबीएसई पेपर सप्लाई करती है, और एक आउटसाइड दिल्ली वाले बच्चे हैं, इनके लिए पेपर बनेगा और ये दोनों पेपर अलग-अलग होंगे। एक और सेट पेपर बनता है जो फॉरेन स्टूडेंट के लिए होता है, उनके लिए जो विदेशों में बच्चे पढ़ रहे हैं वो फॉरेन स्टूडेंट्स होते हैं, तो ये 3 सेट तो बनता ही बनता है। लेकिन इसके अलावा जो मेन बोर्ड का बोर्ड एग्जाम का पेपर होता है वो भी कम से कम 3 से 4 सेट का पेपर बनता है। अगर ये यूज होता है, मान लिया कहीं पेपर लीक हुआ है, ऐसी कोई बात हुई तो फिर से यूज़ होगा, नहीं तो ये Compartment एग्ज़ाम या आने चल, आगे चल करके इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम में इसका यूज़ कर लेते हैं। तो बहरहाल अभी जो फ़िलहाल कंडीशन दिख रही है वो ये दिख रही है कि अब की बार 3 से 4 सेट पेपर इस बार बनेंगे। अब ये बात है कि किस रीजन में इजी पेपर जाएगा, कहाँ पर हार्ड पेपर जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो पेपर जहाँ बनेगा वो सभी रीजन्स में एक ही तरीके से जाएगा। अब एक बात मैं और बता दूं कि एक सेट ऐसे भी होता है कि set A, set B, set C, set D, इस तरीके के जो सेट्स होते हैं इसमें क्वेश्चन सेम होते हैं, बस उनका सीक्वेंस चेंज होता है। फॉर एग्जांपल आपको सेट ए मिला, हमें सेट सी मिला, या हमें सेट बी मिला, तो आपका क्वेश्चन पहला कोई दूसरा है और पहले नंबर पर हमारा क्वेश्चन कोई दूसरा है। तो इस तरीके का भी सीबीएसई कर देती है। अब बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं, बहुत सारे बच्चे, अच्छा आपने 6 सब्जेक्ट ले रखा है कि 5, कमेंट करके हमें बताइएगा, चाहे Class 10th में हो Class 12th में हो। बच्चों ये देखा गया कि बहुत सारे सब्जेक्ट बच्चे एक 6th subject ले लेते हैं जिसको कि हम एडिशनल सब्जेक्ट कहते हैं। अगर एडिशनल कैटेगरी में आपने मेन सब्जेक्ट नहीं चुना है, ध्यान से सुनिएगा, एडिशनल सब्जेक्ट जो आपने लिया है 6th subject, वो कौन सा सब्जेक्ट है, अगर वो एडिशनल सब्जेक्ट की श्रेणी में आता है और आप सिर्फ 5 विषयों में पास होते हैं तो छठवें में आपको भले ही फेल हो गए, ओवरऑल जो आपका रिजल्ट बनेगा वो पास का बनेगा। एक सब्जेक्ट में आपकी आरटी आ जाएगी, मतलब रिपीट इन थ्योरी। अगर आप चाहें तो अगले साल उसका इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम दे करके उसको भी पास कर सकते हैं। अगर पास नहीं कर पाते हैं इम्प्रूवमेंट तो एडिशनल सब्जेक्ट के रूप में फॉर्म भर करके उस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दे करके फिर से आप पास कर ले जाएंगे। लेकिन 6 सब्जेक्ट में से 5 सब्जेक्ट में पास होना ज़रूरी है। अब इसमें से कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनमें अगर आप फेल हो गए तो सीबीएसई फेल मानी जा, मानी गई और वो कंपलसरी सब्जेक्ट होते हैं। कौन से सब्जेक्ट हैं ये अगर आपको नहीं पता है तो कमेंट करके बताइएगा, हम इस पर एक वीडियो बना देंगे कि कौन से सब्जेक्ट कंपलसरी होते हैं। अब बहुत सारे लोग यार वीडियोस बना रहे हैं और कह रहे हैं कि जो Compartment, इम्प्रूवमेंट और Private का पेपर होगा वो बहुत हार्ड होगा। तो बच्चों आपका पेपर हार्ड होगा या इजी होगा ये इस बात पर निर्भर करता है कि Regular वालों का पेपर कैसा हो रहा है, क्योंकि जो Regular वालों का पेपर है वही Private, Compartment, इम्प्रूवमेंट इन सबको भी मिलने वाला है। तो कहीं अलग से पेपर नहीं आएगा, इन्हीं के साथ में पेपर होगा। उनका हार्ड होगा तो आपका भी हार्ड होगा, आपके लिए अलग से पेपर की डिज़ाइनिंग नहीं होगी। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर ड्रेस कौन सा पहन करके जाना है, तो घर पे पहनने वाला कोई भी ड्रेस जो बहुत चमकीला भड़कीला ना हो उसे पहन करके जा सकते हो। फॉर्मल ड्रेस नॉर्मली आप पहन करके जाएंगे। एडमिट कार्ड आपको ऑनलाइन निकालना होगा और आपको जहां पर आपका एग्ज़ाम होगा वहां पर साइन करवाना होगा एग्ज़ाम सुपरिंटेंडेंट का।
जिस सेंटर पे एग्जाम होगा वहाँ से साइन करवाना है, अपने स्कूल के प्रिंसिपल से नहीं करवाना। तो वहाँ साइन आप एक दिन पहले जा करके भी करवा सकते हो, दो दिन पहले भी, या जिस दिन एग्जाम हो उस दिन एक घंटा पहले पहुंच करके भी साइन करवा सकते हो। ये कोई बड़ा मैटर नहीं है। इसके अलावा आप क्या जानना चाह रहे हैं हमें कमेंट में बताइएगा, तो उस पर मैं एक अलग से कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो बना दूंगा। बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करके जाइए, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन हमें इस तरीके की वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट करता है। आपके उज्जवल भविष्य के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। All the best, may God bless you. Thank you for watching this video.